Hello friends, welcome back. आज हम देख रहे हैं javascript में switch statement, लेकिन इसके पहले हम आपको याद दिलाते हैं कि हम यहाँ पर कंप्लीट कर रहे हैं web designing and publishing full course, जिसमें हम अभी तक सीख रहे थे H T M L, इसके बाद हम सीखे सी एस एस और अब हम देख रहे हैं javascript. इसके बाद हम देखेंगे फ्रेमवर्क इसके और पब्लिशिंग कैसे करते हैं, डोमेन नेम वगैरह कैसे परचेज करेंगे, ये सारी चीज़ें हम सीखेंगे। switch statement एक कंडीशनल स्टेटमेंट है। इसके पहले भी हम if else के कंडीशनल स्टेटमेंट देख चुके हैं। अगर आपने नहीं देखे हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है और आई बटन में भी लिंक है, आप पिछले वीडियोज भी देखें ताकि आपको सब चीज़ समझ में आती रहे। देखिए switch statement, सबसे पहले आप switch ये कीवर्ड लिखेंगे, इसके बाद ब्रैकेट के अंदर आपको एक्सप्रेशन लिखना है। एक्सप्रेशन मतलब जो आपकी कंडीशन है वो जिसे आप यहाँ पर मैच करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ पर केस लिखा जाता है, तो केस लिखेंगे और कॉलन लगाएंगे। केस यहाँ पर एक्स वाई जेड ऐसा कुछ लिखा है, आप वन टू थ्री या कोई कंडीशन यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद केस पहले वाले के अंदर जो आपको कोड एग्जीक्यूट कराना है, जो लाइन आपको चलाना है, वो यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद ब्रेक स्टेटमेंट लगाएंगे। ब्रेक स्टेटमेंट हर केस के बाद यहाँ पर लिखना जरूरी है, वो इसलिए कि अगर ये वाला कंडीशन मैच करता है तो इसके अंदर जो आपने लिखा हुआ है ब्लॉक, ये वाला रन करेगा और इसके बाद ब्रेक हो जाएगा, तो आगे वाली कंडीशंस से मतलब नहीं होगा। और switch statement में हर कंडीशन चेक होता है और जिस कंडीशन से मैच होगा आपका एक्सप्रेशन, उसी केस के अंदर का ब्लॉक चल जाता है। और ब्रेक होता है इसलिए कि आपका प्रोग्राम नॉर्मली यहाँ से ब्रेक हो जाएगा। अगर इस पे लिखे हुए केस कोई भी मैच नहीं करते हैं, सपोज करें आपने पांच केस लगाए, छह केस लगाए, दस केस लगाए, कितने भी केस आपने लगाए, उनमें से एक्सप्रेशन किसी में भी मैच नहीं किया, तो उसके लिए एक डिफॉल्ट केस भी होता है। यहाँ पर आप वो कोड लिखते हैं या वो लाइनें लिखते हैं जो आपको किसी में भी मैच ना करे, वो चीज़ दिखानी हो तो वो आपको यहाँ पर लिखनी है। तो इसको प्रैक्टिकली समझते हैं। सबसे पहले हमने H T M L के कुछ कोड लिख लिए हैं, हेड टैग है और H T M L body, body के अंदर हमने एक हेडिंग लिखी हुई है switch statement in J S। इसके बाद स्क्रिप्ट टैग लगाया हुआ है और यहाँ पर हम javascript के कोड लिखते हैं switch के लिए। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक वेरिएबल लेते हैं ग्रेड नाम का। देखिए हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं कि हमारे पास कुछ नंबर है और और इन नंबर्स को हमने ग्रेड पर कन्वर्ट कर लिया है। तो जैसे हमारे पास है ग्रेड ए, अब हम switch करते हैं ग्रेड पर, ठीक है, ग्रेड पर switch किया और switch का ब्लॉक बनाते हैं। तो switch का ये ब्लॉक हो गया, इसके अंदर जो भी कोड लिखेंगे वो switch का ब्लॉक होगा। तो पहला हम लिखते हैं केस। पहले केस में हम देते हैं कि अगर ए हो, ठीक है, कैपिटल हमने लिखा है सो कैपिटल ए हमें देना पड़ेगा। तो अगर ए केस हो तो उसकी कंडीशन में हम क्या करते हैं, हम प्रिंट कराते हैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट और यहाँ पर हम प्रिंट कराएंगे गुड, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, ब्रेक लगाना होगा। तो ये हो गया ब्रेक, मतलब अगर ये कंडीशन मैच कर जाए तो इसके बाद हमें आगे नहीं जाना है। इसके बाद हम अगला केस लिखते हैं, केस अगर बी ग्रेड हो तो यहाँ पर प्रिंट हो टू गुड। तो जो भी हम प्रिंट करना चाहते हैं, जो एक्सप्रेशन इसके बाद हम चलाना चाहते हैं वो हम यहाँ पर लिखते रहेंगे। जैसे हम कह रहे हैं यहाँ पर टू गुड। इसके बाद ब्रेक लगाएंगे, तो फिर से हमने यहाँ पर ब्रेक लगा दिया, ठीक है, ये हो गया। आगे फिर हम अगला केस लिखेंगे, केस डी ग्रेड की जगह, तो हमने लिखा डी और कॉलन। इसके बाद वापस आप जो प्रिंट करना चाहते हैं इस पे हम यहाँ पर प्रिंट कराना चाहते हैं पुअर, ठीक है। अब हम ब्रेक लगाएंगे और ब्रेक के बाद सेमीकोलन। हम चाहते हैं कि अगर इनमें से कोई भी कंडीशन मैच ना करे, ए बी सी डी ये मैच ना करें, तब एक डिफॉल्ट केस होता है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं डिफॉल्ट, और डिफॉल्ट के केस में हम लिखते हैं कि क्या यहाँ पर जो ग्रेडिंग है, जो हमें आउटपुट चाहिए वही लिखेंगे। तो हम यहाँ पर लिखते हैं प्लीज इनपुट या प्रोवाइड, जो भी हमें आउटपुट चाहिए वो यहाँ पर लिखेंगे, प्रोवाइड ग्रेड। मान लीजिए इन तीनों ग्रेड के अलावा और कुछ इंटर किया जाता है तो फिर ये डिफॉल्ट केस चलेगा, ठीक है। एक बार इसको हम सेव करते हैं और सेव करके रन करके देखते हैं। तो गुड, क्योंकि हमने ए ग्रेड लिखा हुआ है तो पहला वाला ही मैच किया और ये लाइन चल गई। इसके बाद ब्रेक हो गया, सो प्रोग्राम ब्रेक हो गया। अब हम यहाँ पर देते हैं बी ग्रेड, सेव करते हैं और सेव करके फिर से रन करते हैं तो टू गुड आ गया, ठीक है। जो भी आप लिखेंगे वही रन होके आपको आंसर मिल जाएगा। अब हम यहाँ पर सी करते हैं एक बार, सी वाली कंडीशन पे देखिए हमने कैपिटल लिखा हुआ है केस में, तो कैपिटल ही यहाँ पर देना पड़ेगा। और सी वाले केस पे प्लीज प्रोवाइड ग्रेड, ठीक है, क्योंकि सी का हमने यहाँ पर कोई केस नहीं बनाया है। जितने भी आपने केस बनाए हैं वो मैच करेंगे तो उनके अंदर लिखा हुआ ब्लॉक चलेगा, अगर वो मैच नहीं करता तो डिफॉल्ट वाला ब्लॉक चल जाता है। I hope आपको switch statement समझ में आया होगा। ऐसे बहुत सारा कंडीशन आप खुद से बना करके प्रोग्राम ट्राई करें, ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रोग्राम बनाएं। हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, keep watching, keep learning.